अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो के ड्रामास देखकर आपको मालूम होगा कि ड्रामे के अंदर किस कदर इमोशनल हीरोइंस दिखाई जा रही हैं और इनको हमारी लड़कियां फॉलो करती हैं। तो ज़रा सोचें, इन ड्रामास को देखकर कहीं लड़कियां ही इमोशंस में बढ़ तो नहीं गईं। ये काउंटडाउन देखकर आपको अंदाज़ा होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ड्रामा औरंगरेज़ा। औरंगरेज़ा में आप एक बहुत ही इमोशनल लड़की सजल को देखेंगे। ड्रामे में सजल बनी हुई है सस्सी, जो कि पन्नू की सस्सी से भी ज़्यादा इमोशनल है। इस ड्रामा सीरियल में पहले तो सस्सी अपने कज़िन के साथ रहती है जिसका नाम है कासिम, और वो है एक नंबर का भगोड़ा। इस भगोड़े को सस्सी से हो जाती है मोहब्बत, पर सस्सी तो आंधी तूफान की तरह तेज़ लड़की है। सस्सी ने कभी ऐसे लड़के से शादी करने का सोचा भी नहीं, इसीलिए वो अपने किसी बड़े से हीरो का ख्वाब देखती है जो कि अमीर होगा, फेमस होगा, स्टाइलिश और हैंडसम भी होगा। इस ड्रामा सीरियल में आप सस्सी को बाद में अपने पुराने भगोड़े आशिक की कदर करते देखोगे। वो रोएगी, चीखेगी, उस भगोड़े से शादी भी करना चाहेगी, पर तब तक कासिम भगोड़ा किसी और का हो चुका होगा। और वो बीवी जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रोमाइजिंग है, सस्सी से कहती है कि तुम भी मेरे भगोड़े से निकाह कर लो, हम दोनों उसकी बीवियां बनकर रहेंगी और ऐसी ज़िंदगी खूब जमेगी। पर सस्सी इस पर एग्री नहीं होती और यूं वो निकाह से दो मिनट पहले अपने कासिम से हमेशा के लिए दूरी इख्तियार कर लेती है। ये ड्रामा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। सजल को आप रोते, चिल्लाते, चीखते, दीवारों पर मुक्के मारते, बाल नोचता देखोगे और यकीनन बहुत इंजॉय करोगे। इस ड्रामा सीरियल की थर्टी वन एपिसोड्स हैं और सजल अली, बिलाल अब्बास, नौमान एजाज और सना फ़खर कास्ट में शामिल हैं। बात करते हैं ताना बाना की। ताना बाना वैसे तो एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जो कि दो हज़ार इक्कीस में दिखाई गई है। इस ड्रामा सीरियल में आप एक इमोशनल लड़की अलीज़े शाह को देखोगे जो कि दानियाल ज़फ़र के अगेंस्ट हीरोइन हैं। और दानियाल ज़फ़र हैं कौन, आपको तो पता होगा, सिंगर अली ज़फ़र के भाई। इस ड्रामा सीरियल में ये दो कैरेक्टर्स एक तो टीन एजर्स हैं, ऊपर से इमोशनल भी हैं। ज़ोया अपनी ग्रेजुएशन के बाद शादी पर बिल्कुल यकीन नहीं रखती। वो चाहती है कि वो आगे बढ़े, ज़िंदगी में अपने करियर बनाए, लेकिन ज़ैन उससे मोहब्बत करता है और उसे बहुत ही ज़्यादा इमोशनल कर देता है। उसके बाद ज़ोया ज़ैन से शादी कर ही लेती है, मगर कहानी में इमोशनल सीन तब आया कि जब शादी के बाद बेचारी ज़ोया की सारी तवक्कात पूरी नहीं हुई, क्योंकि ज़ैन ने उससे शादी तो कर ली थी पर अपने घर वालों को ज़ोया के मिजाज के बारे में बिल्कुल नहीं बताया था। ये ड्रामा भी थर्टी वन एपिसोड्स का है।
बात करते हैं ड्रामा आखिर कब तक की, जो 2021 में नशर हुआ। इस ड्रामा सीरियल में सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस सिरहा असगर ने दी है, जिन्हें आप बहुत बार टीवी शोज़ में भी देख चुके होंगे। ये लड़की वैसे बहुत ही क्यूट है। ड्रामे में उशना शाह ने नूर का किरदार अदा किया है। इस ड्रामा सीरियल में आप बहनों का प्यार भी आपस में देखेंगे। चलो, pakistanidrama में कोई तो ढंग की चीज़ दिखाई गई, जिसमें आप एक बहन को दूसरी बहन के लिए इमोशनल होता और कुर्बानी देता देखेंगे, वरना तो अमूमन बहनें एक दूसरे का शौहर छीनने की जंग में मसरूफ़ होती हैं। पर यह ड्रामा है कुछ डिफरेंट। इस ड्रामा सीरियल में फजर बहुत ही इमोशनल लड़की है, जो छोटी सी बात पर रो पड़ती है और ऐसे लड़कों के लिए आइडियल लड़की है जिनको अपनी मर्दानगी दिखाने का मौका सिर्फ घर में मिलता है, जबकि नूर है फौलाद जैसी बहादुर। ड्रामा सीरियल मन मायल। मन मायल में भी आप एक ऐसी लड़की को देखेंगे जो अपने आशिक के लिए अपने घर वालों से लड़ पड़ती है। वैसे ऐसा लड़कियां बहुत कम ही करती हैं, आधों को तो वो ब्लॉक कर देती हैं, एक आध जो बचता है वो जब तक उन पर अपनी जान न वार दे वो उसे किसी खातिर में नहीं लाती। ड्रामा मन मायल में भी आप एक इमोशनल लड़की देखेंगे, पर इसे मोहब्बत होती है गलत इंसान से, भला किससे जो उसे उसके घर में ट्यूशन पढ़ाने आता है। पर मिनाहिल अपनी चॉइस के बारे में बिल्कुल सही थी। मन्नो को जो लड़का पसंद है वो बहुत ही अच्छा, खूबसूरत और शरीफ है, लेकिन उसके घर वाले उसकी शादी कर देते हैं मिकाइल से, जो कि है तो अमीर घर का, पर है भी चरसी, चरस भी पीता है और बाद में मन्नो को मारेगा भी। अब मन्नो जैसी इमोशनल लड़की जो छोटी छोटी बात पर इमोशनल होती थी, घर वालों के सामने भी गुस्सा कर डालती थी, अब मन्नो की कौन सुनेगा, उसका शौहर तो एक नंबर का आवारा और लॉफर है। ऐसे ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि जब एक नाजुक कोमल इमोशनल लड़की का एक कोल्ड आदमी से पाला पड़ता है तो क्या होता है। ड्रामे में हमजा अली अब्बासी का किरदार बहुत खूबसूरत था। बात करते हैं भरोसा तेरा प्यार की। 2019 में आया और बहुत है रोमांटिक। इस ड्रामा सीरियल में अदील चौधरी और कोमल अजीज़ खान ने मेन रोल्स किए हैं। ड्रामे में कोमल एक इमोशनल लड़की है और इमोशनल भी ऐसी वैसी कि सभी की बातें सुनती है, जो कोई उसे मशवरा देता है उस पर अमल करती है। यहाँ तक कि शौहर से लड़ाई हो जाए तो वो भी अपनी सहेलियों से कहती है। सहेलियाँ तो उसे भड़काती हैं और यूं वो दूसरों की बातों में आकर बेचारी अपना पूरा घर तबाह करती है। इसी वजह से इस सीरीज़ ने रेटिंग के रिकॉर्ड्स को छू लिया। ड्रामे को काफ़ी ज़्यादा कामयाबी मिली है। इस ड्रामा सीरियल में फैमिली में इमोशंस को मिसयूज़ होते और मैनिपुलेट होते भी दिखाया गया है। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो, इससे emotional drama शायद आप कहीं नहीं देखेंगे। दानिश के एक एक एक्शन में आपको हज़ार हज़ार इमोशंस नज़र आएंगे। मेरे पास तुम हो लिखा है खलीलुर रहमान कमर ने, जो कि मर्दों के इमोशंस की भरपूर अक्कासी करते हैं औरत चाहे भाड़ में, पर ड्रामे में मर्द बहुत ही इमोशनल होता है, जो अपनी बीवी के लिए साल के बारह में से ग्यारह महीने ऑमलेट बनाकर खा लेता है। बहुत ही शरीफ चुपचाप सा आदमी है। बीवी बाहर जितने मर्जी अफेयर चलाती रहे, शौहर उसे कुछ भी नहीं कहता बल्कि चुपचाप रहता है। लेकिन जब वो अपनी आखिरी हद पार करती है तो शौहर की गैरत जाग जाती है। ऐसे में वो पाकिस्तान स्टॉक मार्केट से शेयर्स खरीदता है और तीन दिन में दो करोड़ भी कमा लेता है। लेकिन ये उस इमोशनल शौहर ने तब किया जब यहाँ से इसकी बीवी भाग चुकी थी। इस ड्रामा सीरियल में मर्द बहुत इमोशनल हैं और एक बीवी ऐसी है जो कि सिर्फ लालची, जबकि दूसरी बीवी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव और बहादुर है। इस ड्रामा सीरियल में हानिया टीचर का किरदार बहुत इमोशनल है। वो अपने अब्बा की डायरी पढ़ के उनके दोस्त से प्यार कर बैठती है और फिर उसके बारे में बहुत कुछ सोचती रहती है। यही वो दोस्त है जिसका बच्चा उसके स्कूल में पढ़ता है, यानी कि ये हानिया टीचर है। और यूं इसका बच्चा ये बात काफ़ी बार अपने बाप से कहता है कि तुम मेरी टीचर हानिया से शादी कर लो। इस ड्रामे में तो बच्चा भी कमाल का है। बात करते हैं ड्रामा सीरियल बला की। ड्रामा बला में एक ऐसी लड़की की कहानी दिखाई गई जो कि माजूर है, किसी के साथ इसका अच्छा बिहेवियर नहीं है, पर इसके बावजूद भी इसके इमोशंस हैं। अब इस ड्रामा सीरियल में आप इमोशंस को बहुत ही मिसअंडरस्टूड तरीके से देखोगे। वैसे तो लोग अपने इमोशंस का इजहार करने के लिए रोते हैं, चीखते हैं या फिर अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं, पर इस ड्रामे में एक ऐसी लड़की दिखाई गई जिसके इमोशंस अपनी गंदी हरकतों, साजिशों और मक्कारियों में निकलते हैं। जो चीज़ वो हासिल करना चाहती है स्ट्रेट अवे उसे कहने की बजाय उसके लिए साजिशें करती है। ड्रामे में मरकज़ी किरदार उशना शाह का है। इनके सामने बिलाल अब्बास ने एक मासूम से हीरो का किरदार अदा किया। बात करते हैं ड्रामा जलन की। जलन तो एक्सट्रीम के इमोशंस को शो करता है। इसमें एक लड़की निशा की कहानी है। यहाँ पर बहनोई और साली के दरमियान इमोशंस दिखाए गए, पर यह कुछ ज़्यादा ही इमोशंस थे। इस ड्रामा सीरियल को दोबारा पेमरा ने नशर नहीं होने दिया, बल्कि जब ये आधा नशर हो भी चुका था तब इसे पेमरा ने बंद कर दिया था। इस ड्रामा सीरियल में आप दो बहनों के दरमियान एक्सट्रीम जेलसी को देखोगे। जेलसी भी इतनी कि छोटी बहन को बड़ी बहन की हर चीज़ पसंद होती है, यहाँ तक कि शादी के बाद उसका शौहर भी। इस ड्रामा सीरियल की कहानी सिदरा सहर इमरान ने लिखी और ड्रामे की थर्टी वन एपिसोड्स थी। बात करते हैं ड्रामा सीरियल मेरा दर्द बेजुबां की। मेरा दर्द बेजुबां में सोहा का किरदार बहुत ही इमोशनल लड़की का है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि हमारी सोसाइटी में दो एक्सट्रीम्स चलती हैं, या तो हम बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस हो जाते हैं या फिर बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न। दोनों को लगता है कि वो अपने सही रास्ते पर चल रहे हैं।
और मजहबी लोगों को लगता है मॉडर्न लोग गलत हैं, मॉडर्न लोगों को लगता है कि ये जो रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट हैं ये गलत हैं। हमारे माशरे में ये भी रिवाज है कि सिर्फ दूसरों को खुश करने के लिए लोग अपने ख्वाबों और अपने एम्स को बदलते रहते हैं। ख़ासकर ख़वातीन की बात की जाए जो हर पल खुद को बदलती रहती हैं। इस ड्रामा सीरियल में एक ऐसी ही लड़की की कहानी बयान की गई है जिसका अपना कोई ख्वाब मंसूबा नहीं, लेकिन वो दूसरों की देखा देखी बहुत कुछ करती है। अगर हम बात करें ड्रामा मेरे हमसफ़र की, आधा ड्रामा तो आप हानिया आमिर के आंसुओं को देखते हुए गुजार लोगे। ड्रामे में एक तो हानिया आमिर गज़ब की खूबसूरत लग रही है, ऊपर से इतनी इमोशनल है कि बात बात पर डर जाती है और फिर हीरो से कंसोल करता है। इस ड्रामा सीरियल में हानिया आमिर के एक्सप्रेशंस कमाल के हैं और फिर प्यारा बंदा तो रोते हुए और प्यारा लगता है। ये ड्रामा आपको बहुत कुछ सिखाएगा कि अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करके आप कितना बड़ा फ़ायदा उठा सकते हैं, लोगों की सिंपैथीज भी गेन कर सकते हैं और कैसे ख़ुद को दूसरे लोगों से मुमताज़ बना सकते हैं। पर ऐसा घर पर ट्राई मत कीजिएगा, घर में बिल्कुल काम नहीं आता। ड्रामे में हानिया आमिर के अलावा फरहान सईद भी इस ड्रामे की कास्ट में शामिल थे। आपको कैसी लगी हमारी कलेक्शन comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।